नमस्कार दोस्तों, आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम मल्टी करड का ये खुबसूरा सा स्वेटर बनाएंगे इसका डिजाइन मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है छोटे बच्चे का ये स्वेटर है जिसमें मैंने नीचे 63 फंदे डाले है 63 स्टीचे और बार्डर नहीं बनाया है बाद में मैं इसमें क्रोश्तिय से बार्डर बनाऊंगे इसकी लंबाई मैंने 8 इंच रखा है और 8 इंच बनाने के बाद 10 फंदे एकी बार में ये लोर सोल्डर पे मैंने 10 फंदे एकी बार में घटाया है कब नहीं बनाना चाहिए तो हम की अनदाजा मिलता है कि हम गला कहां से घटा है और क्या करें इसका अंदाजा हमको मिलता है इसलिए बैक पोजिशन पहले बनाना चाहिए तो चलिए हम स्वेटर बनाते हैं देखिए फ्रेंट्स इस समय हम यहां पर हैं यानि की लोवर सोल्डर से आधा इंच पहले और इस समय मैंने 30 फंदे बुल लिये हैं और इस साइड में 33 फंदे हैं तो अब मैं बीच के 3 फंदे घटा लोंगे एक बुना, दो बुना, पिछला वाला फंदा आगे वाले पे चड़ा दिया एक घट गया, यह दो घट गया, और यह तीन तो मिडिल के 3 फंदे मैंने घटा लिया हैं देखिए, इधर की तरफ 30 फंदे हैं, इधर की तरफ 30 फंदे हैं 29 फंदे यह और एक फंदा सलाई में हैं तो 30-30 फंदे दोनों साइड में हैं और अब हमारा यह दो हिस्से में हो गया है उसके बाद जो अपना पैटर्न है वो हम बनाएंगे अब इधर का हिस्सा हम छोड़ देंगे और दूसरा हिस्सा ही हम पहले बनाएंगे यानि राइट अंड साइड वाला तो जो हमारा पैटर्न है हमको कुछ करना नहीं है जो हमारा पैटर्न है बस हमको वही बनाना है गले की तरफ हमको कुछ भी नहीं करना है देखें यहां न फंदा बढ़ रहा है न घट रहा है बस हमको यहां पे सिंप्ली जो डिजाइन है उसी को कायम रखना है हमारा यह पार्ट बैक पोशन के बराबर हो गया है यानि अब हमको यहां पे लोवर सोल्डर घटाना है तो चुकि हमने उसमें दस फंदे घटाये थे तो इसलिए मैं इसमें भी दस फंदे घटा लूँगी पंदे घटाने के लिए वही करना है दो फंदे बुनेंगे बीछे वालब जो है वो फंदा आगे वाले पे चड़ा देंगे तो मुझे दस फंदा इस लाइन में घटाना है दो फंदा बुनेंगे पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चड़ा देंगे दो फंदा बुनते जाएंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चड़ाते जाएंगे तो पीछे वाला फंदा घटा चला जाएगा इसी तरह हमको दस फंदे घटा लेना है देखे फ्रेंड्स ये हमारा लोवर सोल्डर घट गया है और अब हमें कुछ भी ने करना है बस इसी डिजाइन को ये दो फुल और हमको बनाना है यानि ये पीले वाले तक पहुँचना है बस जो डिजाइन है उसी को बनाते हुए दोनों तरफ कुछ भी घटाना बढ़ाना नहीं है बस अपने डिजाइन को आगे बढ़ाना है देखे फ्रेंड्स अब हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं ये देखे ये इतना हमने ऐसे ही बना है और अब हम क्या करेंगे कि साथ फंदे एकी बार में खतम कर देंगे ऐसे हमको सीधा बना है और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे पर चड़ा देना है एक खतम हुआ दो टीम चार पांच छे और साथ फंदा एकी बार में खतम कर दिया और बाकी फंदे को हम सीधा बनेंगे और जो हमारा पैटन है उसको कायम रखेंगे ये अब हमारा ये गला घट गया है और अब हम पीछे वाले पल्ले के बराबर इसको करके और जोड़ देंगे तो मैं जोड़ के आपको दिखाते हूँ देखिये फ्रेंट्स गला बनके तयार है लेकिन अभी मैं इसे जोड़ूंगी नहीं वरना दूसरा पार्ट बनाने में बहुत परशानी होगी तो इसी के जैसा मैं ये पार्ट भी बना के आपको दिखाते हूँ देखिये फ्रेंट्स ये दोनों पार्ट बनके तयार हो गया है और अब हमें इन्हें आपस में जोड़ना है तो क्या करेंगे कि दोनों का सीधा वाला पार्ट एक दूसरे के सामने कर देंगे और दोनों का ये बैक पोशन जो है वो उपर आ गया अब क्या करेंगे अब दोनों सलाईयों में से एक एक फंदे लेंगे एक फंदा इस सलाई से और एक फंदा इस सलाई से दोनों सलाईयों में से एक फंदे लेंगे और उन्हें उल्टा बूल लेंगे और फिर अगले दो फंदे लेंगे और उन्हें उल्टा बुन लेंगे और अब दाइने हाथ किसलाई पे दो फंदे हो गया है तो पीछे वाला फंदा उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे चड़ा देंगे फिर अगले दो फंदे लेंगे एक एक सलाईों में से एक एक फंदा लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुन लेंगे और पीछे वाला फंदा आगे वाले फंदे पे चड़ा देंगे या फिर ऐसा करेंगे कि तीसरे सलाई में से दोनों में से एक एक फंदे इसे तीसे सलाई में से दोनों में से एक-एक फन दे लेंगे compound और तीसे सलाई पे चढ़ाते चरे wieder सारे फनी ऐसे चढ़ालेंगे और हब इसको वापस दूस्री सलाई पे कर लेंगे इस दूसरी सलाई पे लेंगे और अब यह देखिए, दो-दो के पेर में आ गया है, तो दो फंदे एक साथ लेंगे, और एक साथ लेते हुए उल्टा बुनेंगे, पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चरहा देंगे, इस तरह करने से फंदे गिरने का डर खतम हो जाता है, और बुनने में भी आसानी हो जा ज trophy साथ क कि पीछे वाले वाला फंदा उठाएंगे, आगे वाले पे चरहा देंगे इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे गटा लेगे और अब गले पर के ये पीछे का साइड है इसमें 17 फंदे जो गले पर हैं वो हम घटा लेंगे ये हमारे आगे का हिस्सा है इसमें 13 फंदे हैं तो 13 फंदे हम छोड़ेंगे तो बीच में 17 फंदे आ रहे हैं इसको हम घटा लेंगे कि रजर जजर साथ जब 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 जा हो जब उल्जाद का हुआ है बीच के 17 फन्दे घट गया है और अब यहां पर 13 फन्दे हो और यहा पर भी 13 फन्दे जो आपको सुभिधा लगे उस विदी से आप इसको कर सकते हैं हमको दोनों को एक दूसरे में अटैश्ट करना है जिस भी विदी से आपको अच्छा लगे या तो दोनों मेंसे एक एक फंदे लिजिए और एक साथ लेते हुए घटाते जाएए या फिर तीसी सिलाई में जैसे मैं कर रहे हूँ जैसे एक एक फंदे तीसी सिलाई में चढ़ा लेजे और वापस उसको दूसरी सिलाई में उतार लेजे इन दोनों वीडियों में से आपको जो अच्छा लगे आप उससे कर सकते हैं दो को लिया, बुना, फिर अगले दो को एक साथ लिया, बुना, और पीछे वाला फंदा आगे वाले पे चला लिया अब हमारे ये दोनों हिस्से आपस में जुड़ गया, देखे, स्वाटर कंप्लेट हो गया है अब हमको इसकी सिलाई करना है और क्रोशे से काम करना है